Hello guys, welcome to my channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम लोग साइन अप फॉर्म क्रिएट करेंगे with the help of H T M L and C S S. बहुत ही ईजी वे में हम लोग कोडिंग को लिखेंगे। तो आइए हम लोग चलते हैं अपने वी एस कोड पे। हम लोग आ गए हम लोग आ गए अपने वी एस कोड पर। यहाँ पे वी एस कोड पे मैं सबसे पहले CSS फाइल को लिंक कर दूंगा। Link R E L style sheet H R E F dot style sheet dot C S S. आप CSS का फाइल का कोई भी नाम दे सकते हैं, लास्ट में डॉट CSS होना चाहिए। और यहाँ पे मैं एक गूगल फॉन्ट साइज को लिंक किया हूँ, आप कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, इससे कोई इशू नहीं आएगी। उसके बाद मेन बॉडी में डिव क्लास लिए हैं, साइन अप बॉक्स, आप यहाँ पे कुछ भी नाम ले सकते हैं। उसके बाद एच वन टैग में साइन अप लिखे हैं और एच फोर टैग में ये लिखे हैं। तो दोस्तों आपको मालूम होगा कि HTML कोड में एच वन टैग से लेकर एच सिक्स टैग तक आता है, उस वो साइज बाई साइज डिफरेंस करता है। उसके बाद दोस्तों मुझे एक आज फॉर्म बनाना है, तो मैं टैग फॉर्म टैग लिया हूँ, जिसमें लेबल टैग में फर्स्ट नेम दिया हूँ, इनपुट टाइप में टेक्स्ट प्लेस होल्डर दिया हूँ, फिर एक लेबल टैग में लास्ट नेम दिया हूँ, इसमें भी प्लेस होल्डर दिया हूँ। उसके बाद एक और लेबल लिया हूँ जिसमें मैं ईमेल दिया हूँ। उसके बाद password, confirm password, type password, उसके बाद एक मैं सबमिट बटन लिया हूँ। ये सभी दोस्तों टैग साइन अप फॉर्म में यूज होंगे। उसके बाद दोस्तों मैं एक पैराग्राफ टैग लिया हूँ जिसमें यह लिखा हूँ। उसके बाद एक एंकर टैग लिया हूँ, टर्म एंड कंडीशन, और एक फिर दूसरा एंकर टैग लिया हूँ दोस्तों, पैराग्राफ टैग लिया हूँ जिसमें क्लास को डिफाइन किया हूँ और ये ऑलरेडी हैव अकाउंट लिखा हूँ। दोस्तों मेरा HTML का कोड में भी कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग चलते हैं CSS कोड। यहाँ पे दोस्तों CSS कोड में मैं बॉडी टैग लिया हूँ जिसका बैक बैकग्राउंड कलर ये लिखा हूँ दोस्तों। अब अब पूछोगे दोस्तों कि ये कोड क्या है, तो दोस्तों इसे हम लोग कलर कोड बोलते हैं। आप गूगल पर जाकर HTML colour code search कर कर देख सकते हैं, सभी कलर का कोड आपको मिल जाएगी। उसके बाद फॉन्ट फैमिली रोबोटिक कर दिया हूँ, साइन अप बॉक्स लिया हूँ, साइन अप बॉक्स में white, height, margin, background colour, border radius ये सब कर दिया हूँ दोस्तों। उसके बाद लॉगिन बॉक्स लिया हूँ, लॉगिन बॉक्स में भी वाइट, हाइट, मार्जिन। दोस्तों ये मैं ये मेरा फाइल पहले से मैं जानता हूँ कि कितना वाइट रहेगा, कितना हाइट रहेगा, आप अपने हिसाब से इसे चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एच वन टैग में टेक्स्ट लाइन सेंटर कर दिया हूँ, पैडिंग टॉप टॉप से पैडिंग किया हूँ। उसके बाद एच फोर टैग लिया हूँ, फॉर्म टैग लिया हूँ, फॉर्म लेबल लिया हूँ। उसके बाद फॉर्म इनपुट, इस, इसका white, padding, border, border, border radius, outline, input type button में दोस्तों इसको मैं डेकोरेट किया हूँ वाइट कलर, फॉन्ट साइज। उसके बाद दोस्तों परा ये डेकोरेट किया हूँ। अब ये मेरा CSS फ़ाइल भी कंप्लीट हो गया। अब हम लोग चलते हैं आउटपुट देखते हैं इसका। तो हम लोग आ चुके हैं अपने आउटपुट में। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं एक बढ़िया सा साइन अप फॉर्म क्रिएट हो चुका है, जिसमें first name, last name, email, first name में आप यहाँ पे कुछ भी डाल सकते हैं नेम, उसके बाद last name, email, password, confirm password, submit का भी बटन है। By clicking the sign up button you agree to our term and condition and policy and privacy. अब, अब मैं चाहता हूँ कि लॉगिन here पे क्लिक करें तो एक मेरा लॉगिन पेज खुल जाए। उसके लिए मुझे एक लॉगिन पेज भी बनाना पड़ेगा। तो चलते हैं हम लोग एक लॉगिन पेज बनाते हैं। Login dot H T M L करके एक फ़ाइल बना लेंगे। उसके बाद इसमें फाइल को लिंक कर देंगे और मेन बॉडी में भी डिव क्लास लेंगे। मुझे लॉगिन करना है तो डिव, डिव क्लास का नाम लॉगिन बॉक्स ले लिए। एच वन में लॉगिन देंगे, एक फॉर्म, एक फॉर्म बनाएंगे, ईमेल, ईमेल लेबल टैग लेकर, और उसके बाद एक इनपुट टाइप बटन लेंगे जिसका वैल्यू सबमिट रहेगा, और इसमें एक ही पैराग्राफ लेंगे जिसका क्लास रहेगा नॉट हैव एन अकाउंट, और इसमें एंकर टैग लेंगे और यहाँ पे साइन अप here. अब दोस्तों इसे मुझे दोनों फाइल एक दूसरे में लिंक करना पड़ेगा, तब मैं अगर लॉगिन यहाँ पे क्लिक करूँगा तो साइन अप का खुलेगा, साइन अप पर क्लिक करूँगा तो लॉगिन का खुलेगा। तो अब मैं यहाँ पे साइन अप वाला जो फाइल था उसका नाम था index dot H T M L, जो कि मैं फ़ाइल बनाया था। आप कुछ भी फाइल, आप फाइल का नाम कुछ भी दे सकते हैं। तो मैं उसे यहाँ पे लिंक कर दिया हूँ। और फिर चलता हूँ मैं साइन अप फाइल में, और जो लॉगिन पेज बनाया था उसे मैं यहाँ पे लिंक कर दिया हूँ login dot H T M L. अब दोस्तों देखते हैं इसका क्या रिजल्ट आता है। देखिए अब यहाँ पे ये मेरा साइन अप फॉर्म है, एक बढ़िया सा बेहतरीन, और इसमें लॉगिन यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए मेरा लॉगिन पेज खुल गया, ईमेल पासवर्ड, और यहाँ पे साइन अप पर मैं क्लिक करता हूँ तो मेरा साइन अप फॉर्म। आप देख सकते हैं ये दोनों पेज एक दूसरे से लिंक है। मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ लॉगिन पे तो लॉगिन पेज खुल रहा है मेरा, और साइन अप पर क्लिक कर रहा हूँ तो साइन अप पेज ओपन हो रहा है। अमेजिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए ओके बाय।